नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा उप्योग मुख्य रूप से बुखार को कम करने के लिए किया जाता है। फीवेगो सस्पेंशन बुखार को कम करती है। इसके अलावा फीवेगो सस्पेंशन का उप्योग दर्ध को कम करने के लिए भी किया जाता है। फीवेगो सस्पेंशन का उप्योग सिरदर्ध होने पर, मासपेशियों में दर्ध होने पर, जोडों में दर्ध होने पर, दातों में दर्ध होने पर, कमर के दर्ध, कान के दर्ध, माईग्रेन के दर्ध और गले के दर्ध आधी कंडीशन्स में फीवेगो सस्पेंशन का उप 250 mg पर 5 ml और ड्रॉप्स की फॉर्म में अवेलेबल है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे कि फीवेगो सस्पेंशन की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं वैसे फीवेगो को लेने से लिवर डैमेज हो सकता है इसलिए आपको फीवेगो सस्पेंशन को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई खुराक में ही बच्चे को देना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे की फीवेगो सस्पेंशन को बच्चों को देते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहि अगर किसी बच्चे को फीवेगो सस्पेंशन या इसके किसी भी इंग्रिडेंच जैसे पैरासितामोल आदी से एलर्जी है, तो ऐसे बच्चों को फीवेगो सस्पेंशन को नहीं देना चाहिए. फीवेगो सस्पेंशन को डॉक्टर बच्चों के शरीर के वजन के हिसाब से 10 mg से लेकर 15 mg पर किलोग्राम दोस को दिन में 3 से लेकर 4 बार लेने की सला देते हैं वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका फीवेगो सस्पेंशन से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं